हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का education key86 में। आज चर्चा करेंगे bihar state power holding company limited के बारे में। दोस्तों आपको बता दें कि इसके अंतर्गत इसकी जो नियोजन सूचना संख्या थी आठ दो हज़ार अठारह, उसके तहत एक वैकेंसी निकली थी जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी सूचना दी थी। उस वैकेंसी के पद हैं सहायक परिचालक, बटन पटचालक, कट, कनीय सारणी पुरुष और तकनीकी सहायक ग्रेड फोर के लिए। दोस्तों इन चारों पोस्ट के लिए जो वैकेंसी निकली हुई थी उसका एग्जाम हुआ था आपको तीन नवंबर, चार नवंबर, सत्ताईस नवंबर और अट्ठाईस नवंबर को सीबीटी टेस्ट हुआ था इसका। दोस्तों उसके बाद इसका रिजल्ट आया है और काउंसलिंग के लिए बुलाई गई थी आपको तीन डेट पे, दस, ग्यारह, बारह और तेरह, माफ कीजिएगा चार डेट में बुलाया गया था और इसका सारा विश्लेषण इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे दिया गया था। दोस्तों आपको बता दें कि उन अभ्यर्थियों को ये सूचना अगर नहीं मिल पाई है तो उनके लिए एक और सुनहरा अवसर है 19 जनवरी तक का, ठीक है। बहुत सारे कैंडिडेट ने जाकर ज्वाइनिंग वहां पे अपनी काउंसलिंग अटेंड की है दस से लेकर तेरह तारीख के बीच में, उसके बारे में हम जानकारी देंगे, तीनों नोटिफिकेशन आपको दिखलाएंगे। और देखिए एक तो नोटिफिकेशन ये हो गया कि आपका 19 तारीख तक का है, दूसरा नोटिफिकेशन ये है कि जिसमें ज्वाइनिंग लिस्ट भी, Joining date भी आपको दी जा रही है। तो जिनका एग्जाम हो गया है और काउंसलिंग हो गया है, उनके ज्वाइनिंग लेटर आ चुके हैं, उनको कब मिलेगा ये सारी डिटेल देंगे हम इस पूरे वीडियो में, बने रहिएगा हमारे साथ लास्ट तक। दोस्तों आपको बता दें कि जो भी छात्र नए हैं इस चैनल पे, उनसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आएगा, उसे भी दबा लें ताकि हर वीडियो का पल पल का खबर आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों बेल के आइकन को जरूर दबाइएगा क्योंकि बिहार से जुड़ी हुई हर वो खबर, चाहे वो एजुकेशन से हो या फिर आपके नौकरी से हो, हम पल पल की खबर आप तक लेकर आते हैं अपने चैनल के माध्यम से। दोस्तों हम लेकर चलते हैं आपको सबसे पहले उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे और आपको दिखलाना चाहेंगे इन तीन, देखिए सात जनवरी को आपको ये नोटिफिकेशन दिया गया था कि आपका जो काउंसलिंग होगा दस से लेकर तेरह के बीच में होगा। दूसरा जो है आपका चौदह तारीख का, वो उसमें क्या बताया गया कि 10 से लेकर 13 तारीख में अगर जिन कैंडिडेट ने अपनी काउंसलिंग अटेंड नहीं की है, यानी कि जो कैंडिडेट एब्सेंट है, उनको एक और मौका दिया गया है 19 जनवरी का। तो ये इंपॉर्टेंट चीज था 19 जनवरी वाला, ये आपको ये न्यूज आप तक पहुंचानी थी हमें, इसलिए इस वीडियो को बनाने का कार्य किया जा रहा है। और आज का एक अपडेट आया है दोस्तों 16 जनवरी का, यानी कि notice regarding the joining on the post assistant operator SBO JLM technical grade four, यानी कि इन चारों पोस्ट के लिए जो ज्वाइनिंग दी जाएगी उसके बारे में नोटिस आया है। तो सबसे पहले हम आपको सात तारीख वाला जो न्यूज है ये इसको ओपन करके दिखलाना चाहते हैं। दोस्तों ये देखिए, ये सात तारीख में आपको कहा गया था देखिए ये डाउनलोड हो गया है आपके सामने और यहाँ पे कहा गया था कि आपकी जो काउंसलिंग होगी वो 10, 11, 12, 13 इन चार डेट में ये काउंसलिंग होगी DAV school B S B S P H C L colony new Punai Chowk के एड्रेस पे। तो ये न्यूज़ दिया गया था आपको 7 तारीख को, जो कि उस पर बहुत सारे कैंडिडेट गए भी थे वहाँ पे अपने इस एग्ज़ाम में शॉर्टलिस्टेड होने के बाद। आपको बता दें कि टोटल 2050 कैंडिडेट का यहाँ पे लिस्ट बना हुआ है शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट का। अब इनका काउंसलिंग हुआ है, इनमें अभी भी बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि एब्सेंट हैं, तो उनके लिए, जी हाँ ये थोड़ा सा मैं बैक आऊंगा, उनके लिए ये 14 तारीख का जो नोटिफिकेशन है ये डाला गया है कि 19 तारीख को, आपको बता दें कि 19 तारीख को, ये 19 जनवरी को आपको 10 बजे से पहले जाना होगा Vidyut Bhawan Bihar state power holding company limited Jawaharlal Nehru Marg Patna जाकर अपना सत्यापन करना होगा डॉक्यूमेंट्स का वहां पे, और 19 तारीख को काउंसलिंग अटेंड करना होगा। ये सारी डॉक्यूमेंट्स आपको साथ में ले जाने होंगे जो कि आपको यहाँ बताया गया है। देखिए, एक वैध फोटो पहचान पत्र एवं उनकी छायाकृति यानी कि फोटोकॉपी, दो अदद रंगीन पासपोर्ट साइज फोटो, मैट्रिक का प्रमाण पत्र जो जिसमें कि आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, और अगर आईटीआई किया है तो आपने एनसीवीटी अप्रूव्ड होना चाहिए, एससीवीटी अप्रूव्ड होना चाहिए। बिहार राज्य सरकार की सेवाओं हेतु निर्धारित प्रपत्र जाति एवं क्रीमी लेयर यानी कि अगर ओबीसी पे है या ईबीसी है तो उसका भी सर्टिफिकेट ले जाना होगा। ये सारी चीजें आप देख लीजिएगा, बहुत ही सिंपल चीजें हैं जो कि आपके पास होना चाहिए, ठीक है। सीबीटी और जी जो एग्जाम दिया आपने counter folio of admit card वो भी आपको ले जाना है, ठीक है, उसका एडमिट कार्ड भी ले जाना है, ओके। अब ये सारी चीजें आप देख लीजिएगा क्या क्या वहां पे आपको लेकर जाने हैं। अब जो तीसरा न्यूज आज का है वो न्यूज इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां पे देखिए, यहां पे आपको बताया जा रहा है, मैं आपको दिखाना चाहूंगा इसको। देखिए ये डाउनलोड हो चुका है और यहां पे एक सूचना आपको दी जा रही है कि जो भी छात्र का 19 जनवरी तक यहां पे बुलाया गया है, जिनको जिनको 19 जनवरी के बाद काउंसलिंग हो जाएगी, उन सभी छात्र और जिनका काउंसलिंग हो चुका है उन सभी को 23 से लेकर 25 तारीख तक यहां बुलाया गया है डीएवी पब्लिक स्कूल में BSPHCL colony new Punai Chowk. 23 को, 24 को और 25 को आप सभी को जाना है कैटेगरी वाइज। तो जो कैटेगरी में है आपके जनरल में उनको बुलाया गया है 23 तारीख को, जो कैटेगरी में है और साथ ही साथ एससी एसटी कैटेगरी में है उनको बुलाया गया है 24 को, और जो ईबीसी कैंडिडेट है और बीसी कैंडिडेट है उनको सिर्फ बुलाया गया है 25 तारीख को, ठीक है। तो आप कैटेगरी वाइज यहाँ पे आपको कॉल किया गया है ये। और दूसरी चीज यहाँ बता दें कि 21 तारीख को जो आपका जो लिस्ट है मेरिट लिस्ट, ठीक है, वो 21 जनवरी को आपके ऑफिशियल वेबसाइट पे दे दिया जाएगा, जो कि सूची के रूप में जिनका जिनका सिलेक्शन होगा 2050 कैंडिडेट का लिस्ट दे दिया जाएगा यहाँ पे, जो कि शॉर्टलिस्टेड किया गया है, ओके। अब जो भी कैंडिडेट का यहाँ पे आ, कोई चीज़ अगर नहीं है तो वो जल्द से जल्द अपना ये इन सारी चीज़ों पे ध्यान दे, पढ़ लीजिएगा।
उन सभी चीज़ों को अपने पास रख के ले जाइएगा वहाँ पे काउंसलिंग करते समय। मेडिकल सर्टिफिकेट भी अपना बनवाना होगा अपने डॉक्टर से कह के, ठीक है। फिजिकली फिट होने चाहिए आप। और उसके बाद आपका सिक्योरिटी बॉन्ड है एक तरह का यहाँ पे, जिसके लिए यहाँ पे आपको साफ साफ कहा गया है, ये देखिए कि अगर आप बीच में कभी नौकरी को छोड़ते हैं तो आपको पचास हज़ार रुपये देकर इस नौकरी को छोड़ना होगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। चलिए यहाँ पे आपको मैंने इंटीमेट कर दिया है और बाकी सारे डॉक्यूमेंट्स भी हैं यहाँ पे, जिससे आप देख सकेंगे और देख लीजिएगा क्या क्या चाहिए, क्या क्या नहीं चाहिए। और जो आपका मेडिकल सर्टिफिकेट होना चाहिए गवर्नमेंट डॉक्टर के थ्रू अप्रूव्ड होना चाहिए, है ना, और इसी फॉर्मेट में होना चाहिए। यही फॉर्मेट को आप लोगों को प्रिंट आउट निकालना है और इसी से बनवा के ले जाना है आपको, ओके, ध्यान रखिएगा। सिक्योरिटी बॉन्ड जो है आपके हंड्रेड रुपीज़ के रुपीज़ में आपको बॉन्ड साइन करवाया जाएगा वहाँ पे, और ये आपका बॉन्ड होगा जो कि पचास हज़ार रुपये, अगर आप बीच में कभी नौकरी छोड़ के जाते हैं तो पचास हज़ार रुपये आपको दे होंगे, ठीक है, देने होंगे वहाँ पे। ये साफ साफ यहाँ पे इन दसवें कॉलम ओ कॉलम में लिखा हुआ है, ठीक है, कि सौ रुपये के गैर न्यायिक स्टाम्प पेपर पे पचास हज़ार का प्रबंध पत्र लगेगा। यह अंकित होगा कि दो साल के अंतर्गत, है ना, दो साल का बॉन्ड है आपका, कि दो साल के अंतर्गत अगर आप इस जॉब को छोड़ते हैं तो आपको कंपनी को पचास हज़ार रुपये देने होंगे, तभी आप इस नौकरी को छोड़ पाएंगे, अन्यथा इसका जॉब आप करते रहेंगे, ठीक है। और बाकी सारी चीज़ें हैं यहाँ पे जो कि सिंपल सी है। और आपको बुलाया गया है तेईस, चौबीस और पच्चीस को इसका सत्यापन करने के लिए अपने डॉक्यूमेंट्स का। शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट जो होंगे, और कुल कैंडिडेट यहाँ पे दो हज़ार पचास कैंडिडेट हैं जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, और इन सभी को बुलाया गया है यहाँ पे आपके काउंसलिंग में। तो लिस्ट जारी किया जाएगा आपका इक्कीस तारीख को, उन्नीस तारीख का जिसका इसका है वहाँ पे जाके काउंसलिंग अटेंड कीजिए, जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है सी बी टी वन का अपना, ठीक है। और जाकर अपना फिर सारा चीज़ डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाइएगा उन्नीस को, और इक्कीस, तेईस, चौबीस, पच्चीस को वहाँ पे ज्वाइनिंग के लिए आपको बुलाया गया है D A V school, public school, B S, B S H P S C L नई पुनाई चौक के लिए, ठीक है। तो ये सूचना देनी थी आप तक, हमें पहुंचाना था। और अगर आपको समझ में आ गई हो और कोई चीज़ डाउट हो तो आप कमेंट करके यहाँ कमेंट बॉक्स में भी नीचे पूछ सकते हैं, अपने सवालों से हम सहयोग करेंगे। चलिए, हमारे साथ यहाँ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।